पानी रे पानी का रंग कैसा होता है क्या पानी सफेद होता है गीला या इसका कोई रंग नहीं होता है लेकिन हमें पानी के रंग को जानने से पहले यह जानना आवश्चक है कि आखिर कोई रंग हमें कैसे दिखाई देता है जब सूरे का पिरकास यानि लाइट किसी भी आबजेक्ट पर पड़ती है तो उसके अलग-अलग रियक्शिन होते हैं जैसे लाइट रेफ्लेक्ट होकर बापस आ जाती है लाइट अब्जब हो जाती है या फिर लाइट उस आबजेक्ट के आर पार चली जाती है असल में light object पर गिरती है और reflect होकर हमारी आहों तक पहुंसती है सूरी के प्रकास में 7 रंग होते हैं जिन्हें हम spectrum कहते हैं किसी भी पधार्त या बस्तू का रंग इस बास से तै होता है कि वह प्रकास के 7 रंगों में से किसको पराबर्दित करता है और किसको सोख लेता है या किसको observe कर लेता है for example अगर कोई बस्तू सारे रंगों को सोख ले तो वह काली दिखाई देगी अगर कोई बस्तू सारे रंगों को reflect यानि प्राबर्दित करे तो वह सफेद दिखाई देगी और यदि वह सारे रंगों को आर पार जाने दे तो वह पारदर्शी याली की रंग ही दिखाई देखी यानि कोई बस तू जिस रंग की वेवलेंद को परावर्थित करे हमें वही रंग दिखाई देता है एक बात और पिरकास के इस साथ रंगों में सबसे कम वेवलेंद नीले रंग की होती है और सबसे आदा विवलेंद लाल रंकी होती है जब हम एक गिलास में पानी भरते हैं तो उसका कोई कलर नहीं दिखाई देता क्योंकि वह सारे रंगों को अपने से आर पार जाने देता है और जब हम समद्र के पानी को देखते हैं तो हमें नीला दिखाई देता है ऐसा इसलिए होता है क्योंकि पानी ज़्यादा माउट में होता है और पानी हलकी वेवलेंद को परावर्दित करता है जिससे हमें समद्र का पानी नीला या हलका नीला दिखाई देता है कभी-कभी समुद्र का पानी हमें हलका लाल भी दिखाई देता है ऐसा इसली होता है क्योंकि लाइट पानी में मौजुद अणों को एनरजेटिक करता है या फिर हम कह सकते हैं उनमें कमपन होता है जिससे वे एनरजेटिक होते हैं और हमें पानी हलका लाल दिखाई देता है इस से हम इस मिश्चे पे पहुंचे कि पानी का कोई रंग नहीं होता है कभी कभी उसमें मौझूद मिनरल्स के कारण उसका रंग हलका नीला और लाल दिखाई देता है धन्यवाद आपको यह जानकारी कैसी लगी कमेंट करकर जून बताईएगा वीडियो पसंद आई है तो लाइक शेर और सब्सक्राइब जून करिएगा धन्यवाद